Hello children, today we will take lesson number 12 How I Taught My Grandmother to Read. इसमें ऑथर ये बता रही हैं कि उन्होंने अपनी ग्रैंडमदर को किस तरह से पढ़ना सिखाया। So let's start this lesson. इसमें ऑथर जो है वो 12 साल की हैं और वो एक छोटे से गांव में कर्नाटका में अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ में रहती हैं। उस समय ट्रांसपोर्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा इजी नहीं था और इस कारण मॉर्निंग पेपर्स, न्यूज़ मैगजीन्स और जो भी पोस्ट थी वो सभी बहुत देरी से आते थे और उसका वो सभी बहुत बेसब्री से इंतज़ार करते थे। उस समय त्रिवेणी नाम की एक बहुत ही पॉपुलर राइटर थी जिनका एक नॉवल था काशी यात्रा, जो कि वीकली कर्मवीरा के नाम से आता था। उसमें एक ओल्ड लेडी की कहानी है जिसकी बहुत इच्छा थी काशी यात्रा करने की, क्योंकि ज़्यादातर हिंदूज़ का ऐसा मानना है कि काशी यात्रा करने से पुण्य मिलता है। इसमें एक कहानी और आती है यंग ऑर्फन गर्ल की, जो शादी करना चाहती है लेकिन पैसे की कमी के कारण वो ऐसा नहीं कर पाती है। तो वो ओल्ड लेडी जितना अपना सेविंग जो था उसका वो सब उस लड़की की शादी में लगा देती है और वो कहती है कि किसी की खुशी जो है वो एक भगवान की पूजा के समान है। मेरी ग्रैंड मदर भी क्रिस्टिका जिनका नाम था, वो कभी स्कूल नहीं गई थी। हर बुधवार को मैगज़ीन आती थी और उसमें एक नया एपिसोड आता था और उनकी इच्छा होती थी कि मैं वो सारी कहानियाँ उनको सुनाऊं। इसके लिए वो बहुत ही बेसब्री से अपना सारा काम छोड़कर और बड़े कंसंट्रेशन के साथ में उस कहानियों को सुना करती थी। और उस कहानी को सुनते वक्त वो अपने आप को as a protagonist, main character उसमें अपने आप को पाती थी और वो चाहती थी कि हर कहानी को मैं बहुत ही ध्यान से और बड़े ही अच्छी तरह से उनको मैं सुनाऊं। एक बार की बात है, मेरा किसी शादी में जाना हुआ पास के गांव में और मैं उनको दो दिन का कह के गई, लेकिन किसी कारणवश मुझे वहाँ एक सप्ताह रुकना हुआ। मैं जब वहाँ पर अपने गांव शादी से लौटकर आई तो मैंने देखा कि मेरी ग्रैंडमदर की आंखों में आंसू हैं। मैं कुछ समझ नहीं पाई कि आखिर वो इतना परेशान क्यों हो रही हैं। मैंने अपनी ग्रैंडमदर से पूछा कि क्या आप एकदम ठीक हैं? उन्होंने बिना रिप्लाई किए हुए अपना सिर हिलाया, लेकिन फिर भी मुझे समझ में नहीं आया कि आखिर बात क्या है। रात को सोते वक्त मेरी दादी माँ ने अपने बारे में बताया कि जब वो यंग गर्ल थी तो उनकी माँ की डेथ हो चुकी थी और उनके फादर ने दूसरी शादी कर ली थी। मेरी देखभाल करने वाला और पढ़ाई कराने वाला कोई भी व्यक्ति नहीं था और जल्दी ही मेरी शादी हो गई और मैं अपनी फैमिली में बिज़ी हो गई। इस तरह से वो अपनी पास्ट कहानी बता रही थी, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो सब मुझे क्यों बताना चाह रही हैं। मैंने उनकी आँखों में आँसू देखे और पूछा कि आप क्यों रो रही हैं, कारण क्या है, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ, क्या मैं आपके कुछ काम आ सकती हूँ? मेरी Grandmother ने कहा, हाँ, तुम मेरी मदद कर सकती हो। दादी माँ ने आगे बताया कि तुम्हें मालूम है कि कर्मवीरा जो सीरियल मैगजीन है वो एज यूजुअल आती है। जब तुम यहाँ पर नहीं थी तो मैंने उस कर्मवीरा मैगजीन को खोल के देखा। मुझे पिक्चर्स तो समझ में आ रहे थे, लेकिन जो उसमें लिखा हुआ था वो बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था। मैं बहुत ही परेशान थी कि किस तरह से मैं उस कहानी को मैं जानूं, और मैं गाँव में उस मैगज़ीन को लेके घूम रही थी कि कोई मुझे उस कहानी के बारे में बता दे। मुझे बहुत ही शर्मिंदगी हो रही थी और ऐसा लग रहा था कि ऐसे पैसे से क्या फ़ायदा जो अपने आप को इंडिपेंडेंट नहीं बना सके। अब मैंने सोच लिया है कि मैं पढ़ना सीखूँगी और दशहरे के दूसरे दिन जब सरस्वती पूजा होती है वो मेरी डेडलाइन रहेगी। मैंने उनको पढ़ना सिखाया और मैंने ये देखा कि उनका डिटर्मिनेशन बहुत ही गजब का था और बहुत ही जल्दी उन्होंने पढ़ना सीख लिया। जब दशहरा आया, उसके दूसरे दिन सरस्वती पूजा वाले दिन उन्होंने मुझे अपने पास में बुलाया और मुझे एक फ्रॉक गिफ्ट करी और वो मेरे पैर छूने लगी। मैं एकदम से घबरा गई कि ऐसा वो क्यों कर रही हैं, कि क्या कभी बड़े छोटों के पैर छूते हैं? तो मेरी Grandmother ने कहा, मैं अपने लिए या अपनी नज़र से ग्रैंड डॉटर को नहीं देख रही हूँ, मैं मैं एक शिक्षक को देख रही हूँ जिसने मुझे पढ़ना सिखाया। और मैंने भी दादी माँ को एक गिफ्ट प्रेजेंट किया और जैसे ही उन्होंने ओपन किया तो वो बहुत खुश हो गई, क्योंकि उसमें एक नॉवल था और जिसका नाम था काशी यात्रा बाय त्रिवेणी। उस नॉवल को पाके वो बहुत खुश हो गई और उन्होंने भी मुझे बहुत सारा आशीर्वाद दिया।